aquarium किस दिशा में किस तरह और कैसे रखें जिससे कि आपको aquarium का फ़ायदा होगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं आज को आपको बताने जा रहा हूँ कि aquarium कैसे वो कहाँ पर रखें, किस दिशा में रखें, जिससे आपको उसका फ़ायदा होगा। धन संपदा में वृद्धि के लिए aquarium को ड्राइंग रूम के पूर्व उत्तर या फिर उत्तर पूर्व दिशा में ही रखें। भूल कर भी बेडरूम, किचन या फिर कमरों के बीच बीच में aquarium ना रखें। aquarium को सही दिशा में रखने से ही घर के लोगों की प्रगति होती है। ग्रहों की रहती है अनुकूलता। aquarium रखने से ग्रहों की अनुकूलता रहती है। शास्त्र के अनुसार मछलियों को आहार देने और पालने से ग्रहों की अनुकूलता बनी रहती है। साथ ही सुख समृद्धि और धन की वृद्धि होती है। यह भी ध्यान रखें कि जब किसी मछली की मौत हो जाए तो उसे नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए। और aquarium में कितनी मछलियाँ रखनी चाहिए? जिस तरह aquarium की दिशा ज़रूरी है, उसी तरह मछलियों की संख्या भी मायने रखती है। सौभाग्य में वृद्धि के लिए aquarium में आठ गोल्डन फिश और एक काले रंग की मछली रखनी चाहिए। ऐसा करने से मान सम्मान में वृद्धि होती है और अटके हुए धन की प्राप्ति होती है।